हेलो बच्चों, मैं हूँ सुनील तिवारी मैडम, जो आपके सामने लेकर उपस्थित हूँ selection series A R O A R O R O का सिलेक्शन सीरीज है। इसमें एक सौ चालीस प्रश्न उत्तर हैं। आइए हम लोग उसको सॉल्व करते हैं। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है बच्चों। तो पहला प्रश्न आपका है, अवतल दर्पण के विषय में सत्य कथन युग्म का चयन करें। तो पहला प्रश्न आपका है बच्चों, वाहनों की हेडलाइट में अवतल दर्पण का प्रयोग होता है। नंबर एक, नंबर नंबर दूसरा देखते हैं हम लोग, एक गोलाकार दर्पण जिसकी परावर्तक सतह अंदर की ओर मुड़ी हुई होती है वह अवतल दर्पण होता है। एकदम सही, पहला भी सही है बच्चों, दूसरा भी सही है। तीसरा देखते हैं हम लोग कि दंत चिकित्सक अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। तो बच्चों ये तीनों सही है। चौथा देखते हैं, हिंदी दर्पण को आ, किसी दर्पण को फोकस दूरी का मान धनात्मक हो तो वह अवतल दर्पण को प्रदर्शित करता है। तो बच्चों ये रॉन्ग है। आइए हम लोग देखते हैं, पहला सही, दूसरा तीसरा ये किसमें है? तो बच्चों ये वी ऑप्शन में है आपका, पहला, दूसरा और तीसरा। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं, दूसरा प्रश्न देखते हैं। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किस सहयोगी ने, लॉर्ड कॉर्नवालिस के किस सहयोगी ने अस्थायी बंदोबस्त के प्रस्ताव का विरोध किया? तो देखते हैं हम लोग ऑप्शन देखते हैं। नंबर एक John Shore, James Grant, Charles Hare या कैप्टन मुनरो। इनमें से किसने किया बच्चों? तो आइए हम लोग देखते हैं किसमें से किसने किया। तो ये किए जेम्स ग्रांट। किसने किया बच्चों? तो ये किए हैं आपका जेम्स ग्रांट महोदय ने। किसने किया बच्चों? जेम्स ग्रांट महोदय। आइए आगे हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न पर कि सर्वप्रथम भारत की औसत प्रति व्यक्ति आय का अनुमान किसने लगाया? तो बच्चों ये किसने लगाया, आइए हम लोग देखते हैं। तो ये आपके लगाए हैं, आगे किसने लगाया बच्चों? तो दादा भाई नौरोजी ने। किसने लगाया बच्चों? दादा भाई नौरोजी ने। अगला प्रश्न है आपका कि भारत में शिक्षा के विकास हेतु कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसने की? तो बच्चों आइए ऑप्शन हम लोग देखते हैं कि किसने की है, क्या किया है। एशियाटिक सोसाइटी सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसने की है? तो बच्चों ये किसने किया है आप बताएंगे? तो विलियम जोन्स ने किया। किसने किया है बच्चों? विलियम जोन्स ने। अगला है आपका पायरिडॉक्सिन किस विटामिन का रासायनिक नाम है?
B six, V one, V five, V two. तो बच्चों किसका है ये? तो वी सिक्स का है। आइए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। भारत के भाला फेंक एथलीट नीरज चोपड़ा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करते हैं। तो आइए देखते हैं पहला कथन क्या है। नीरज चोपड़ा विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय थे। एकदम सही। इससे पहले नीरज चोपड़ा ने विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 में रजत पदक जीता था। एकदम सही बच्चों, तो ये दोनों सही है। चलिए ऑप्शन देखते हैं कहाँ है दोनों सही। तो ये ऑप्शन है सी, जो दोनों सही है। आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगले प्रश्न पे चलते हैं। तो अगला प्रश्न है आपका, जुलाई 2023 में संपन्न विश्व तीर तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कौन सा स्थान हासिल किया? तो देखते हैं पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, इनमें से कौन सा किया बच्चों? तो इनमें से आइए हम लोग देखते हैं कौन सा आंसर सही है। तो इन्होंने दूसरा पदक जीता था। चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कौन सा स्थान हासिल किया? दूसरा स्थान हासिल किया। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक रोग और उसके कारक जीव के बारे में सही नहीं है? क्या पूछ रहा है यहाँ पे? देखिए प्रश्न देखिए, पहले हम लोग प्रश्न अच्छे से पढ़ते हैं। सही नहीं है, सही है नहीं, नहीं तो हम लोग पहले ही मार देंगे कि हाँ ये सही है। पूछ रहा है सही नहीं है। तो आइए देखते हैं पहला क्या है, टीबी। टीबी के लिए माइकोबैक्टीरियम, माइकोबैक्टीरियम, टीबी के लिए mycobacterium, malaria, plasmodium, AIDS, HIV, ये तीनों सही है बच्चों। पहला टीबी माइकोबैक्टीरियम, दूसरा मलेरिया प्लाज्मोडियम, तीसरा एड्स एच I V. लेकिन सही क्या नहीं है बच्चा? तो सही नहीं है इसमें से हैजा। क्या नहीं सही है बच्चों? हैजा, इन्फ्लुएंजा, ये सही नहीं है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? हैजा। ये क्योंकि यहाँ क्या पूछा है, सही नहीं है, तो सही नहीं है कौन सा? हैजा, इन्फ्लुएंजा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में अत्यधिक ऊर्जा मुक्त होती है? आइए देखते हैं किस प्रक्रिया में अत्यधिक ऊर्जा मुक्त होती है। तो पहला आपका है ऑप्शन ट्रांसपीरेशन, दूसरा है एरोबिक रेस्पिरेशन, तीसरा है एन एनेरोबिक रेस्पिरेशन और चौथा है फर्मेंटेशन। तो इसमें से कौन सा सही है बच्चों, आप बताइए। तो चलिए हम लोग देखते हैं, ऑप्शन बी सही है, एरोबिक रेस्पिरेशन। आइए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग कि अगला प्रश्न क्या है।
तो एक महिला की ओर इशारा करते हुए रमन ने कहा, उसके इकलौते भाई का पुत्र मेरी पत्नी का भाई है। उस महिला का रमन से क्या संबंध है? देखिए प्रश्न क्या पूछ रहा है आपसे कि एक महिला की ओर इशारा करते हुए रमन ने कहा, किसने कहा? रमन ने कहा। और किस अपनी किस महिला के, उसके इकलौते भाई का पुत्र, जो औरत बैठी है उसके इकलौता भाई, दूसरा भाई नहीं, उसका पुत्र क्या है? मेरी पत्नी का भाई है। यानी उसका जो पुत्र है उसके इकलौते भाई का, वो क्या है? मेरी पत्नी का भाई है। तो उस महिला का रमन से क्या संबंध है? तो क्या है भाई, उसका संबंध है पत्नी के पिता की बहन हुई, क्योंकि एक इकलौता भाई था, भाई कैसा था उसका? इकलौता भाई था, और उसका वो पुत्र मेरी पत्नी का भाई है, तो उसका पुत्र और पुत्री हुई दो, तो कौन हुआ? पत्नी के भाई की बहन हुई। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। तो अगला प्रश्न आपका है बच्चों कि यदि ए का अर्थ धन है, बी का अर्थ घटाव है, सी का अर्थ गुणा है, डी का अर्थ भाग है, तो निम्नलिखित व्यंजन का मान ज्ञात कीजिए। तो बच्चों इसका सीधे उत्तर होगा, आइए हम लोग देखते हैं ऑप्शन ए कौन सा होगा? Forty five. आगे अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं? तो दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं बच्चों? तो टोटल जो त्रिभुज आपका बन रहा है दी गई आकृति में वो आपका है थर्टीन। कितना है बच्चों? थर्टीन। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं। एनजियोस्पर्म्स के प्रजनन अंग कहाँ स्थित होते हैं? कहाँ स्थित होते हैं? आइए हम लोग देखते हैं। फूल में, पत्ती में, जड़ में, तना में। तो बच्चों किसमें होते हैं? आइए हम लोग देखते हैं सही उत्तर क्या है, ये फूल में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि प्रोटीन संश्लेषण के लिए पौधों के लिए आवश्यक तत्व है। अब प्रोटीन संश्लेषण के लिए पौधों के लिए क्या आवश्यक है? आइए हम लोग देखते हैं। तो ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, हाइड्रोजन है या नाइट्रोजन है। तो बच्चों इसमें से कौन सा सही है? नाइट्रोजन। कौन सा सही है बच्चों? आइए हम लोग देखते हैं, सही उत्तर है ऑप्शन डी नाइट्रोजन। आगे बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न के साथ। तो अगले प्रश्न आपका है, हृदय पेशी कोशिकाएं होती हैं। हृदय पेशी कोशिकाएं होती हैं, आइए हम लोग ऑप्शन देखते हैं कैसी होती हैं।
बेलनाकार, शाखा युक्त, एक नाभिकीय। तीनों सही है बच्चों, लेकिन अगला बहुनाभिकीय ये नहीं होता है। लंबी होती है तो बहुत लंबी नहीं होती है, आकार तो बेलनाकार होता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा लंबी नहीं होती है, इसलिए हम नहीं कह सकते कि ये लंबी है। तो पहला सही हुआ, दूसरा और तीसरा। तो देखते हैं किस ऑप्शन में पहला, दूसरा, तीसरा है। तो ऑप्शन पहला ही है आपका ए, ए में पहला, दूसरा और तीसरा सही है। आगे प्रश्न हम लोग देखते हैं। नीचे दिए गए अधिकारी और संबद्ध भू राजस्व व्यवस्था सही सुमेलित कीजिए तथा कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। आइए हम लोग देखते हैं इसको बच्चों कि इसका क्या उत्तर होगा। तो देखिए मिलान करते हैं हम लोग। H I Goldsmith, H I Goldsmith किससे संबंधित है? तो बच्चों H I Goldsmith Bombay योजना से संबंधित। किससे? बॉम्बे योजना। थॉमस ला किससे संबंधित है? अस्थाई बंदोबस्त से। फिर हॉल्ट मैकेंजी किससे संबंधित है? महालवाड़ी से। हॉल्ट मैकेंजी किससे संबंधित है? महालवाड़ी से। उसके अलेक्जेंडर रीड किससे संबंधित है? रैवत वाड़ी व्यवस्था। अलेक्जेंडर रीड किससे संबंधित है? अलेक्जेंडर रैवतवाड़ी व्यवस्था। अब देखिए कौन कौन सा है बच्चों, तो ए में कौन सा हो जाएगा? थ्री, ए का थ्री हो जाएगा और टू का क्या हो जाएगा, बी का क्या हो जाएगा? वन, और हाल्ट मैकेंजी इनका महालवाड़ी यानी फोर हो गया, और डी का क्या हो जाएगा? अलेक्जेंडर रैवतवाड़ी से संबंधित है तो टू। तो आइए देखते हैं किसमें तीन एक चार दो है, तीन एक चार दो, तो तीन एक चार दो देखिए ये आपके सामने आ गया ऑप्शन सी तीन एक चार दो। आइए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न के साथ। अंग्रेजी सरकार द्वारा पारित किस अधिनियम को गुलामी का नया चार्टर कहा गया था? देखिए प्रश्न क्या, अंग्रेजी सरकार द्वारा पारित किस अधिनियम को गुलामी का चार्टर कहा गया? अब देखिए गुलामी का चार्टर किसे कहा गया, तो आइए हम लोग जानने का प्रयास करते हैं ऑप्शन द्वारा कि कौन सा है। तो भारत शासन अधिनियम 1935 को, भारत शासन अधिनियम 1919 को, भारत भारतीय परिषद अधिनियम 1909 को, या फिर आगे ऑप्शन है भारतीय परिषद अधिनियम 1961 को। किसको कहते हैं बच्चों? तो आइए हम लोग उत्तर जानते हैं इसका। तो इसका उत्तर है बच्चों भारत सरकार अधिनियम 1935 को। आइए अगला प्रश्न जानते हैं। ब्रिटिश भूमि व्यवस्था का पिता किस ब्रिटिश अधिकारी को कहा जाता है? ब्रिटिश भूमि की भूमि व्यवस्था का पिता, देखो प्रश्न देखिए, ब्रिटिश भूमि व्यवस्था का पिता किस ब्रिटिश अधिकारी को कहा जाता है? तो बच्चों इसका सीधे उत्तर हुआ मार्टिन बर्ड के अनुसार। इसका मार्टिन बर्ड। आइए आगे बढ़ते हैं हम। निम्न कथनों में से कौन सा कथन डब्ल्यूबीसी के बारे में सत्य है? तो बच्चों ये ऑप्शन, ये पूरा ऑप्शन नहीं है, कट गया है, इसके लिए माफ़ी चाहेंगे हम। अगला प्रश्न हम लोग देखने की कोशिश करते हैं कि अगला क्या है। निम्नलिखित में से कौन से नीलगिरी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र में शामिल है? नीलगिरी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र में शामिल है। आइए हम लोग जानते हैं, ऊपरी नीलगिरी पठार, साइलेंट वैली या सिद्धूवानी पहाड़ियाँ। तो बच्चों ये तीनों सही है। बच्चों क्या है ये तीनों सही है। आइए हम देखते हैं किस ऑप्शन में तीनों सही है, तो उपयुक्त सभी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नेशनल पार्क पूर्णतया शीतोष्ण अल्प, अल्पाइन कटिबंध में स्थित है? तो आइए हम ऑप्शन जानने की कोशिश करते हैं। तो बच्चों ये सीधे उत्तर होगा आपका फूलों की घाटी। आइए आगे बढ़ते हैं हम। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, यानी कौन सा युग्म, देखिए विचार कीजिए, अभी प्रश्न पूरा नहीं हुआ है, प्रश्न फिर आपका दे रहा है, ऑप्शन के बाद दे रहा है उपर्युक्त में से कौन से सही सुमेलित हैं। अब देखो ऊपर आधा ही प्रश्न दिया था और नीचे देखिए दे रहा है उपर्युक्त युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है, सही पूछ रहा है, तो इसका मतलब कि इसमें कुछ गलत भी है। आइए हम लोग ऑप्शन के द्वारा देखते हैं। देखते हैं पहला दम्पा टाइगर रिजर्व कहाँ पाया जाता है? मिजोरम, बिल्कुल सही। दम्पा टाइगर रिजर्व कहाँ पाया जाता है? मिजोरम, तो ये सही है। गुमटी वन्य जीव सिक्किम, ये गलत है, ये सिक्किम में नहीं पाया जाता। फिर अगला है आपका सारामती शिखर नागालैंड, बिल्कुल सही, तो मतलब एक सही तीन सही। आइए देखते हैं किस ऑप्शन में एक सही और तीन सही है। तो ऑप्शन मिल गया आपको सी, इसमें एक सही और तीन सही है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है पूछा गया है बच्चों। तो आइए ऑप्शन के द्वारा देखते हैं। राष्ट्रीय शर्करा संस्थान लखनऊ, यही सब, यही गलत है, यही सुमेलित नहीं है। पूछा गया ना कि सुमेलित नहीं है, तो सही सुमेलित नहीं है यही, क्योंकि ये लखनऊ में नहीं है राष्ट्रीय शर्करा संस्थान, बल्कि कहाँ है? कानपुर में। कहाँ है बच्चों? कानपुर में। तो यही जो है आपका सही मान लिया जाएगा। और लेदर टेक्नोलॉजी पार्क उन्नाव में है।
एकदम सही। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में है, बिल्कुल सही। Indian Institute of vegetables Research Varanasi, एकदम सही। आइए अगला प्रश्न हम लोग देख, देखते हैं कि अगला प्रश्न क्या है। भारतीय मानक ब्यूरो वीआईएस का गठन कब किया गया? तो भारतीय मानक ब्यूरो वीआईएस का गठन उन्नीस सौ छियासी में किया गया। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना की गई है? तो बच्चों सबसे सीधा साधा आंसर है ऑप्शन बी, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग। किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? तो किसने किया? आइए हम लोग देखते हैं ऑप्शन के द्वारा बच्चों। तो पहला है इंडियन काउंसिल एक्ट 1861, दूसरा बच्चों है आपका चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरासी और तीसरा है आपका चार्टर एक्ट 1833 और चौथा है चार्टर एक्ट अठारह सौ अट्ठावन। तो बच्चों कौन सा सही है? चलिए हम लोग करते हैं प्रश्न सही वाला। तो बच्चों इसमें चार्टर एक्ट 1833 हो जाएगा। इस चार्टर एक्ट 1833, इसकी मुख्य संख्या सतासी है। कितना है? सतासी मुख्य संख्या है इसकी, मुख्य संख्या है। और आगे बढ़ते हैं, इसमें धर्म, जाति आदि पर कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, इस पे बात की गई है लगभग। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम ने भारत में व्यापार पर ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया बच्चों? तो ये तो सीधा साधा सरल है, सीधे आप चले जाइए ऑप्शन डी 1813 का चार्टर एक्ट। आइए आगे चलते हैं हम लोग। शुष्क हवा में मीथेन की मात्रा होती है। अब देखते हैं हम लोग मीथेन की मात्रा शुष्क हवा में कितनी पाई जाती है। तो आइए देखते हैं, आंसर इसका होगा point triple zero one seven percent. आइए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से शुष्क हवा में कौन सी गैस की मात्रा सर्वाधिक है? देखो पहले पूछा गया शुष्क हवा में मीथेन की मात्रा कितनी होती है, तो आपने बताया, लेकिन अब यहाँ क्या प्रश्न पूछ रहा है, यहाँ तो सीधे मीथेन की बात कर रहा था, लेकिन यहाँ शुष्क हवा में कौन सी गैस, कौन सी गैस की मात्रा सर्वाधिक है? तो बच्चे ये आर्गन की मात्रा सर्वाधिक होती है। आइए आगे बढ़ते हैं हम। सूची को, सूची वन को सूची टू से सुमेलित है, सुमेलित है असत्य कथन, असत्य युग्म का चयन करें। तो इसमें पूछ क्या रहा है कि जो सुमेलित किया गया है असत्य असत्य युग्म कौन सा है? तो आइए हम लोग देखते हैं असत्य युग्म कौन सा है इसमें से। तो पहला देखते हैं नागरहोल राष्ट्रीय पार्क कहाँ पाया जाता है बच्चों? तो नागरहोल राष्ट्रीय पार्क कहाँ? कर्नाटक, एकदम सही। बेतला राष्ट्रीय पार्क झारखंड, बिल्कुल सही। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़, बिल्कुल सही। दांडेली अभ्यारण्य, यही गलत है बच्चों, उत्तराखंड में ना होकर ये कहाँ पे है? कर्नाटक। कहाँ पे है? कर्नाटक में है। तो ये सही हो गया आपका। आइए आगे बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न पर। सरिस्का और रणथंभौर निम्न में से किन जानवरों के लिए प्रसिद्ध है? तो इसको आप बच्चों जानते होंगे किसके लिए प्रसिद्ध है? बाघ के लिए। आइए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि अगला क्या है प्रश्न। तो अगला प्रश्न है, किस दस्तावेज को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो सीधी सी बात है, किसकी किसके लिए कहा जाता है? वुड का डिस्पैच या वुड का घोषणा पत्र कब हुआ था? अठारह सौ चौवन, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय भारत के किस शहर में स्थापित किया गया बच्चों? तो ये सीधे आप चले जाइए, कहाँ स्थापित किया गया बताइए? अड्यार में। कहाँ स्थापित हुआ? अड्यार में। आइए अगले प्रश्न पे बात करते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन के समय निम्नलिखित स्थानों में से किस स्थान पर समानांतर सरकार का गठन नहीं हुआ? तो कहाँ पे नहीं हुआ बच्चों? सीधे उत्तर इसका है, कहाँ पे नहीं हुआ? लुधियाना। आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न पर। महान हिमालय या आंतरिक हिमालय के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। और ये ऑप्शन जानते हैं कि का हिमालय पर्वत श्रृंखलाओं में यह सबसे अधिक सतत श्रृंखला है, एकदम सही है आपका। फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं दूसरा क्या, हिमालय के इस भाग की क्रोड ग्रेनाइट से बनी होती है, बिल्कुल सही है। और तीसरा क्या देखते हैं हम लोग कि इस श्रृंखला में गर्मी के कुछ महीनों में बर्फ की परत पूरी तरह पिघल जाती है, तो कुछ महीनों में सिर्फ गर्मियों में, और बर्फ की परत पूरी तरह नहीं पिघलती है, पूरी तरह पिघल जाए तो बच्चों पूरा पूरी पृथ्वी जलमग्न हो जाए, तो ये गलत है। ऑप्शन कौन? ए पहला और दूसरा सही है, तो ये देखिए ए ऑप्शन में पहला दूसरा सही है। आगे चलते हैं हम लोग। नीचे दिए गए कथनों में से कौन से सत्य हैं? कौन से सत्य है? गंगा के मैदान का विस्तार घग्गर तथा तीस्ता नदियों के बीच है, पहला आपका हो गया। फिर दूसरा हम लोग देखते हैं, गंगा के मैदानी उत्तरी भारत के राज्यों हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड के कुछ भाग तथा पश्चिमी बंगाल में फैला है।
तो दो, देखते हैं बच्चों कौन सा सही है, दोनों सही है। तीसरा देखते हैं, ब्रह्मपुत्र का मैदान विशेषकर असम में क्या है, असम में स्थित है। तो देखते हैं ये भी सही है बच्चों, तीनों सही है। आइए देखते हैं किसमें है ये, तो विकल्प कौन सा है, तो विकल्प आपको मिल गया उपर्युक्त सभी। आइए अगला प्रश्न देखते हैं हम, निम्नलिखित में से कौन से कथन पश्चिमी घाट के संदर्भ में सही है? पश्चिमी घाट के संदर्भ में कौन सा सही है बच्चों? आइए देखते हैं हम। उत्तर, पश्चिमी घाट की ऊंचाई उत्तर से दक्षिण की ओर घटती है, दस, उत्तर से दक्षिण की ओर घटती है, ये गलत है बच्चों। अगला, पश्चिमी घाट सतत है तथा उन्हें केवल दर्रों के द्वारा ही पार किया जा सकता है, बिल्कुल सही। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ये देखते हैं, तो ऑप्शन बी, ये देखिए सिर्फ दो सही है। अगला प्रश्न है आपका, प्रवाल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रवाल क्या है, आइए देखते हैं हम लोग। प्रवाल पॉलिप्स कम समय तक जीवित रहने वाले सूक्ष्म प्राणी है जो कि समूह में रहते हैं। अब देखो क्या कह रहा है कि कम समय तक जीवित रहने वाले और सूक्ष्म प्राणी हैं और ये क्या है, समूह में रहते हैं। तीन प्रश्न मिला। कम <clears throat> क्या होता है, कम समय तक जीवित रहते हैं, सूक्ष्म प्राणी हैं, समूह में रहते हैं। और दूसरा हुआ है, इनका विकास छिछले एवं गर्म जल में होता है और कैल्शियम कार्बोनेट का स्राव होता है। और ऑस्ट्रेलिया का ग्रेट बैरियर रीफ प्रवाल रोधिका का अच्छा उदाहरण है। तो बच्चों ये तीनों सही है। आइए हम देखते हैं किस ऑप्शन में तीनों है बच्चों। तो तीनों सही किसमें पाया जा रहा है आपका प्रवाल वलय। अभी <coughs> पीछे एक ऑप्शन छूट रहा था, उसको भी हम लोग देखते हैं। प्रवाल वलय द्वीप गोलाकार या हॉर्स शू आकार वाले रोधिका होते हैं। <coughs> देखते हैं बच्चों ये क्या कह रहा है, हॉर्स शू। अब आपने देखा होगा जो हॉर्स मीन्स घोड़ा होता है, उसका जो पैर होता है वो ऐसे बना होता है, उसके नीचे हॉर्स शू ऐसे, तो ऐसे प्रवाल भित्ति की भी लगभग बनावट होती है। गोल कहा जाता है लेकिन पूरी तरह गोल नहीं होता। तो ये ऑप्शन को क्या हो जाएगा, डी। आइए अगले प्रश्न को हम देखते हैं कि प्राकृतिक गैस को पर्यावरण अनुकूल माना जाता है। एकदम सही, जो प्राकृतिक गैसें होती हैं वो पर्यावरण अनुकूल होती हैं। जैसे प्राकृतिक गैसें, जैसे हम ऑक्सीजन को क्या करते हैं, ग्रहण करते हैं, वो हमें प्रकृति से मिलती है ऑक्सीजन, और कार्बन डाइऑक्साइड हम छोड़ते हैं तो पेड़ पौधे उसको ग्रहण करते हैं। इससे क्या होता है, पर्यावरण का अनुकूलन बना रहता है। दूसरा, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन होता है। क्या होता है बच्चों, कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन होता है। तो देखते हैं दोनों कौन सा सही है। तो अपनी अपनी जगह तो दोनों सही हैं, लेकिन इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा कि ए एवं आर सत्य है तथा आर ए की सही व्याख्या, यही आपका सही हो जाएगा। आइए आगे हम बढ़ते हैं, देखते हैं निम्न में से भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है। तो बच्चों अक्षांशीय विस्तार है आठ डिग्री चार उत्तर से सैंतीस डिग्री छः उत्तर। आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग। शिवालिक पर्वत श्रृंखला के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों का पर विचार कीजिए। तो नीचे जो कथन दिए गए हैं उसको हम लोग पढ़ के फिर उत्तर को देखते हैं। आइए देखते हैं क्या है। हिमालय की सबसे बाहरी पर्वत श्रृंखला को शिवालिक कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चों? शिवालिक कहा जाता है, एकदम सही। और ये पर्वत श्रृंखलाएं असंपीड़ित अवसादों से बनी होती हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन से सही हैं? तो बच्चों ये भी सही है, ये भी दोनों सही है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा, ए और वी यानी एक और दो दोनों सही हैं। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। स्लैश और वर्ण खेती भारत के किस क्षेत्र में प्रचलित है? तो बच्चों ये किसमें प्रचलित है? तो ये मध्य व पूर्व भारत में प्रचलित है। कहाँ प्रचलित है? मध्य व पूर्व भारत में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसका सुमेल नहीं है? ब्राजील धारा, दक्षिण अटलांटिक महासागर, ये बिल्कुल सही है। ब्राजील धारा, दक्षिण अटलांटिक महासागर। हम्बोल्ट धारा कहाँ पाया जाता है? तो हम्बोल्ट जो धारा होती है ये उत्तरी प्रशांत में ना पाया जाकर कहाँ पाया जाता है बच्चों? ये दक्षिणी प्रशांत में पाया जाता है, दक्षिणी प्रशांत महासागर में पाया जाता है, उत्तरी में नहीं पाया जाता है। तो सुमेलित नहीं है पूछ रहा, तो यही आपका सही होगा, सुमेलित नहीं है। ये भी सुमेलित है। गल्फ स्ट्रीम उत्तरी अटलांटिक महासागर में ये भी सुमेलित है। अगुलहास धारा हिंद महासागर में ये भी सुमेलित है। तो ये सुमेलित है बच्चों, कौन सा नहीं सुमेलित है? तो आइए हम लोग देखते हैं कौन सा नहीं सुमेलित है। तो बच्चों हम्बोल्ट धारा ये उत्तरी, हमने बताया ना, उत्तरी प्रशांत महासागर में ना मिलकर बल्कि कहाँ मिलते हैं? दक्षिणी प्रशांत महासागर में। कहाँ मिलते हैं? दक्षिणी प्रशांत महासागर में। आइए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। सू, ए, सूची एक को सूची दो, सूची एक तथा सूची दो को सुमेलित कीजिए तथा निम्नलिखित कोड से सही उत्तर चुनिए। अब इसको हम लोग देखते हैं कि कौन कहाँ पाया जाता है। तो आइए एक एक को देखते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं।
चलिए माउंट ब्लैक सबसे पहले है ना आपका, क्या है बच्चों कि माउंट ब्लैक ये कहाँ पे? आल्पस, एकदम सही, माउंट ब्लैक आल्पस पर्वत सही है। एकांगा एकांकागुआ एंटीज बिल्कुल सही, एकांकागुआ एंडीज और मैकी मैकिनले कहाँ पाया जाता है? रॉकीज में, मैकिनले रॉकीज में। एलबुर्ज काकेसस बिल्कुल सही है, चारों सही है बच्चों। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन चारों सही है। तो बच्चों ये है सही है आपका, सही सुमेलित है, तो ये उत्तर हो जाएगा ए कि पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, तारे का रंग सूचक है। तो तारे का रंग किसका सूचक है बच्चों? उसके ताप का। किसका सूचक है बच्चों? उसके ताप का सूचक है। आइए जानते हैं अगला पर टोडा जनजाति मुख्यतः कहाँ निवास करती हैं? तो टोडा जनजातियां मुख्यतः कहाँ निवास करती हैं बच्चों? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा तमिलनाडु, यानी नीलगिर की पहाड़ियों पर, नीलगिर की पहाड़ियों पर, पहाड़ियों पे पाई जाती हैं। कौन सी जनजाति? टोडा जनजाति। कहाँ पाई जाती है? तो नीलगिरी आपके ऑप्शन में है, तमिलनाडु में। आइए आगे बढ़ते हैं। भारत माला परियोजना निम्न में से किससे संबंधित है? तो भारत माला परियोजना, भारत माला परियोजना किससे? National highway authority of India, national national highway authority of India से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? आइए हम लोग प्रश्न देखते हैं अगला। इसका उत्तर कि क्या पूछा है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो सबसे पहले क्या है बच्चों? बैलाडिला। अब देखिए सबसे पहले क्या पढ़ा? बैलाडिला मध्य प्रदेश, तो यही सुमेलित नहीं है बच्चों, इसका मध्य प्रदेश की जगह हो जाएगा छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ क्या हो जाएगा बच्चों? छत्तीसगढ़। बैलाडिला मध्य प्रदेश में नहीं है बल्कि कहाँ है? छत्तीसगढ़ में है। आइए आगे बढ़ते हैं। भारत के निम्न राज्यों में से किसमें सागौन का वन पाया जाता है? तो सागौन का वन किसमें पाया जाता है बच्चों? तो मध्य प्रदेश में। कहाँ पाया जाता है? मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में फिफ्टी परसेंट सागौन का वन अकेले पाया जाता है और फिफ्टी परसेंट में अन्य देशों में पाया जाता है। आइए देखते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? अब आइए हम लोग देखते हैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला पूछा गया होता, ये ना पूछा गया होता अध्यक्ष कौन थी, तो एनी बेसेंट हो जाती। लेकिन पूछा क्या है इसने, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? तो बच्चों सरोजनी नायडू थी। कौन थी बच्चों? सरोजनी नायडू थी। अगला प्रश्न हमारा है, हैदराबाद में स्थित अंग्रेजी और विदेशी भाषा विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई? तो किस वर्ष हुई बच्चों? आइए हम देखते हैं, उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई। किस वर्ष हुई? उन्नीस सौ अट्ठावन में। श्री लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय में स्थित है। कहाँ स्थित है बच्चों? तो ये स्थित है नई दिल्ली। कहाँ स्थित है? नई दिल्ली। आइए अगला प्रश्न हम देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शहर प्रतिष्ठित कुंभ मेला के लिए प्रसिद्ध है? तो बच्चों प्रतिष्ठित कुंभ मेला के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है? प्रयागराज। कौन सा शहर बच्चों? प्रयागराज। आइए अगले प्रश्न पे हम लोग चलते हैं। ब्रिटिश भारत में रेलवे की कोई उपयोगिता नहीं या दूसरे की पत्नी को अलंकृत करने जैसा है। भारत में रेलवे के विकास और उपयोगिता के संदर्भ में यह कथन किसका है? तो बच्चों ये किसका है? हम लोग देखते हैं ये किसका है बच्चों। तो ये प्रश्न आपका बाल गंगाधर तिलक का है। आंसर डी बाल गंगाधर तिलक का है। सूती वस्त्र बुनकरों के कंकाल भारत के मैदानों को बदरंग कर रहे हैं, यह कथन किस गवर्नर जनरल का है? तो आइए आगे बढ़ते हैं। ये किसका है बच्चों? लॉर्ड विलियम बेंटिंक का है। किसका है बच्चों? लॉर्ड विलियम बेंटिंक का है। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार निम्न में से कौन सा उत्तरी बंगाल सहित उत्तर पूर्वी भारत का उपर्युक्त वर्णन है? तो ये ऑप्शन देखते हैं हम लोग कौन सा है। तो पहला हो गया आपका जो ऑप्शन है, पूछा गया कोपेन की जलवायु वर्गीकरण के अनुसार निम्न में से कौन सा उत्तरी बंगाल सहित उत्तर पूर्वी भारत का उपर्युक्त कथन है? तो बच्चों कौन सा हो जाएगा ये? आइए हम देखते हैं। पहला आपका है कि उष्णकटिबंधीय मानसूनी वन वर्षा वन, दूसरा हो जाएगा उपोष्ण कटिबंधीय मानसून वर्षा वन, तीसरा हो जाएगा उष्णकटिबंधीय आर्द्र एवं शुष्क जलवायु मासूम मानसून सवाना। तो बच्चों उत्तर हो जाएगा आपका डी। कौन सा हो जाएगा? डी हो जाएगा।